What's up guys, welcome back to another video. और आज का वीडियो होने वाला काफ़ी ज़्यादा क्रेजी। तो गाइस आपको पता होगा minecraft का 1.20 अपडेट आ चुका है और उसमें काफ़ी सारे मिथ आए हैं, काफ़ी सारे क्रेजी क्रेजी चीज़ें आई हैं। तो गाइस आज इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूँ redstone builds, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी है और उनको आप सर्वाइवल मोड में यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आपका जो वर्ल्ड होगा ना वो काफ़ी ज़्यादा क्रेजी लगने लगेगा और काफ़ी मस्त लगने लगेगा। तो गाइस इस वीडियो में जो भी बिल्ड बताने वाला हूँ वो प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं और इनको आप जावा एडिशन में और पॉकेट एडिशन में दोनों में आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो चलते हैं वीडियो में और बताता हूँ आपको क्या क्या बिल्ड मैं बनाने वाला हूँ आज इस वीडियो में। तो गाइस हमारा जो पहला बिल्ड है वो एक वर्किंग रोबोट और ये काफ़ी ज़्यादा ईजी है और ये प्रॉपरली वर्क भी कर रहा है। इसके लिए आपको चाहिए चार आयरन ब्लॉक, उनको लगा देना है आपको नीचे की तरफ, जैसे मैंने लगाए हैं वैसे लगा देना है। अब आपको क्या करना है, दोनों ब्लॉक के ऊपर तीन तीन स्लाइम ब्लॉक लगाना है। देन उसके बाद में क्या करना है, स्लाइम ब्लॉक को आपको पीछे की तरफ और लगाना है, मतलब टॉप पे पीछे की तरफ दो स्लाइम ब्लॉक और लगाना है और उनके बीच में लगा देना है एक ऑब्जर्वर, ठीक है। जिस तरफ इसका डॉट होगा उस तरफ आपको लगा देना है नॉर्मल पिस्टन। देन उस पिस्टन को आपको कवर कर देना है पूरा स्लाइम ब्लॉक से। फिर उसके आगे की तरफ लगा देना है दो दो स्लाइम ब्लॉक और, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो बीच का वाला स्लाइम ब्लॉक है उन दोनों स्लाइम ब्लॉक को आपको यहाँ से हटा देना है, ठीक है। उसकी जगह आपको लगा देना है दोनों जगह पर ऑब्जर्वर लगा देने हैं, जैसे मैंने लगाए हैं वैसे लगा देना है, ठीक है। अब क्या करना है, जो ऑब्जर्वर के पीछे और स्लाइम ब्लॉक है उनको भी हटा देना है और आगे जो स्लाइम ब्लॉक है उनको भी हटा देना है, ठीक है। जो आगे वाले जो रेड डॉट है ना, जो ऑब्जर्वर के जिस तरफ रेड डॉट है उस तरफ आपको स्टिकी पिस्टन लगा देने हैं दोनों तरफ, ठीक है। तो यहाँ तक आपका स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, टेम्परेरी ब्लॉक लेने हैं और यहाँ पर इस तरह से जमा देने हैं। वैसे इसको लगाना कोई ज़रूरी भी नहीं है, अगर लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं तो ये कोई काम की चीज़ नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ा अच्छा लगेगा, जैसे रोबोटिक टाइप लगेगा, इसलिए लगा रहा हूँ। तो आपको लगा देने हैं अब आयरन ब्लॉक और उसके ऊपर लगा देनी है एक रेल, देन उसके बाद में उसके ऊपर लगा देनी है एक कार्ट। तो उस रेल को आपको यहाँ से हटा देना है और उस ब्लॉक को भी हटा देना है, ताकि वो कार्ट है ना वो यहाँ पर सेट हो जाएगी, जिसे हम सीट जैसे बन जाएगी। और पीछे की तरफ आपको लगा देना है ट्रैप डोर और बस आपका काम यहाँ पे ख़त्म हो चुका है और ये रोबोट पूरा बन चुका है। अब आपको क्या करना है, आयरन ब्लॉक लेना है और उसको जो पीछे की तरफ जो ऑब्जर्वर है ना उसके पीछे लगाना है और ये प्रॉपरली वर्क करने लग जाएगा। तो ये पॉकेट एडिशन में थोड़ा कम वर्क कर रहा है, लेकिन ये आपके सही वर्क करेगा जावा एडिशन में। तो हमारा जो सेकंड बिल्ड है वो है क्रीपर डोर, जो कि काफ़ी ज़्यादा ईजी और काफ़ी क्रेजी सा लगेगा, ठीक है। तो इसको बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान भी है और अगर आप इसको सर्वाइवल मोड में यूज़ करोगे तो काफ़ी मस्त से लगेगा, कैसल वगैरह के यहाँ पर यूज़ करोगे तो काफ़ी शानदार लगेगा, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, फाइव इंटू फाइव का एक गड्ढा खोदना है, दो ब्लॉक डीप, ठीक है। जैसा मैं खोद रहा हूँ वैसे आपको करते जाना है स्टेप बाय स्टेप। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप इसको वापस से स्किप स्किप नहीं करना है, मतलब पीछे करके देख सकते हो, ठीक है। अब गड्ढे के बिल्कुल सेंटर में आपको एक स्टिकी पिस्टन लगाना है, ऊपर उसका मुंह ऊपर होना चाहिए और उसके ऊपर लगा देना है एक ब्लॉक। फिर आपको चारों तरफ गड्ढे के चारों तरफ नीचे आपको redstone डस्ट लगा देनी है। चारों तरफ नहीं लगानी, मतलब कि दो जगह पे छोड़ना है आमने सामने, ठीक है। वहाँ पे आपको कोई भी ब्लॉक लेना है और वो लगा देना है, दोनों तरफ लगाने हैं मतलब।
जिस जगह पे आपने redstone डस्ट नहीं लगाई है वहाँ पर। अब redstone डस्ट को उस ब्लॉक के ऊपर से लगाना है और सारों को कनेक्ट कर देना है, वो चारों तरफ से लग जाएगी, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एक तरफ लगाना है आपको redstone टॉर्च, एक तरफ पे लगाना, मैंने दो तरफ लगा दी है, ये गलती हो गई मेरे से, उसको मैं बाद में हटा दूंगा। देन उसके बाद में क्या करना है, जो आपने ब्लॉक लगाए हैं उसको अटैच कर देना है, मतलब कनेक्ट कर देना है redstone टॉर्च से, और redstone टॉर्च के ऊपर लगा देना है आपको एक एक ब्लॉक, दोनों तरफ लगा देने हैं एक एक ब्लॉक। कोई सा भी ब्लॉक को आप ले सकते हो जो आपको पसंद हो, जो आपके पास अवेलेबल हो, ठीक है। तो गाइस अब आपको क्या करना है, आपको तीन ब्लॉक लेना है, मतलब तीन नहीं छः ब्लॉक लेने पड़ेंगे और आपको इस तरह से लगा देना है। जैसे मैं लगा रहा हूँ साइड में redstone टॉर्च है ना, उसके जस्ट साइड में लगाने हैं दोनों तरफ तीन तीन ब्लॉक, और उनके ऊपर लगा देना है प्रेशर प्लेट, ठीक है। जैसे मैं लगा रहा हूँ वैसे वैसे आपको स्टेप बाय स्टेप लगाते जाना है। समझ में नहीं आ रहा तो इसको पीछे करके वापस देख सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, redstone टॉर्च लगाइए ना, जहाँ पे आपको दो स्टिक की पिस्टन लगाने हैं, मतलब एक तो redstone के सामने होना चाहिए और एक उसके ऊपर जो ब्लॉक है ना उसके सामने होना चाहिए, ठीक है। और ये प्रॉपरली वर्क भी कर रहा है, जैसे आप प्रेशर प्लेट पर जाओगे और ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अब आपको क्या करना है, जो पिस्टन लगाए हैं ना उसके ऊपर लगाने हैं दो ब्लॉक और, जैसे हम स्टेयर्स होती है ना उस उस तरीके से यहाँ पर स्टोन लगा देंगे, ठीक है, स्टोन ब्लॉक लगा देंगे, ओके। तो अब आपको क्या करना है, redstone डस्ट लेनी है और जो ब्लॉक लगाए हैं ना ऊपर की तरफ उनके ऊपर redstone डस्ट बिछा देनी है बिल्कुल आसानी से। तो गाइस अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक भी कर दो फटाफट से। तो बस अब आपको क्या करना है, स्टेयर लेनी है, स्टेयर्स होती है ना जो सीढ़ियाँ, उनको लेनी है और जो नीचे वाला पिस्टन है दोनों पिस्टन के साइड में आपको सामने ना स्टेयर्स लगा देनी है, ठीक है। ये आप कोई से भी कलर के ले सकते हो, यहाँ पे वाइट अवेलेबल थी, मैंने सोचा ग्रीन हो गई तो ग्रीन सही लगेगा, लेकिन यहाँ पे वाइट थी तो वाइट लगा दी मैंने, और ग्रीन ब्लॉक को भी रिमूव कर दिया और वहाँ पे वाइट लगा दिया ताकि अच्छा लगेगा, सारा मिक्सिंग हो जाएगा तो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो स्टेयर्स ली ना वो जो सेकंड वाला जो पिस्टन है उसके ऊपर लगाना है, उल्टी लगाने है, मतलब नीचे तो सीधी लगाई थी उसके अपोजिट टाइप में लगानी है उल्टी मतलब, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो ऊपर की तरफ एक ब्लॉक छोड़कर एक ब्लॉक छोड़कर और ऊपर ब्लॉक लगा देना है। टेम्परेरी ब्लॉक है ये, इनको बाद में हम हटा देंगे। तो अब यहाँ पे ब्लॉक के लगाने के बाद में नीचे की तरफ आपको लगाने हैं पिस्टन, स्टिकी पिस्टन, जिसका मुंह होना चाहिए नीचे की तरफ, ठीक है। और ये बीच में पिस्टन लगाना है लेकिन वो बाद में लगाना है, अभी मैंने गलती से लगा दिया है। तो गाइस आपको अब क्या करना है कि जो पिस्टन लगाए हैं ना उसके नीचे की तरफ आपको स्लैब लगा देनी है, वाइट कलर की स्लैब स्लैब लगा देनी है ताकि वो सही लगेगी, मतलब सारा वाइट वाइट हो जाएगा। अब आपको वहाँ पे पिस्टन लगाना है। पिस्टन क्या तीनों सीट में होने चाहिए, एकदम लाइन में होने चाहिए। मैंने वो ऊपर लगा दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे लाइन में होनी चाहिए और ये प्रॉपरली वर्क भी कर रहा है, ठीक है। अब आपको कहना है वो जो टेम्परेरी ब्लॉक है उनको हटा देना है और ऊपर जो पिस्टन है दोनों साइड के पिस्टन पे आपको ब्लॉक लगाने हैं।
और उनके साइड में आपको स्लैब लगानी है। एक स्लैब ऊपर होनी चाहिए और एक स्लैब नीचे होनी चाहिए। दोनों स्लैब के बीच में थोड़ा सा गैप होना चाहिए। जैसा मैं लगा रहा हूँ वैसा लगा देना। यहाँ से मैं मेरे से यहाँ से थोड़ी सही नहीं लगी थी तो काफ़ी मेहनत के बाद में फाइनली यहाँ से मैं स्लैब सही से लगा पाया, ठीक है। तो बस अब आपको क्या करना है, यहाँ पर स्लैब लगाने के बाद में redstone डस्ट लेनी है और उन स्लैब पे लगा देनी है। और जो ऊपर स्टोन है, मतलब स्टोन लगाए थे हमने ब्लॉक, उनके ऊपर भी redstone डस्ट बिछा देनी है। तो बस यहाँ पे आपका काम पूरा हो जाता है और ये ख़त्म हो जाता है यहाँ पे काम। अब आपके पास एक बहुत ही आसान काम बचता है इसको कवर करने का। ये सिस्टम वगैरह लगाए हैं ना हमने, ये सारा कुछ दिखना नहीं चाहिए और इनको सबको पैक कर देना है, एकदम कवर कर देना है ताकि दिखने में थोड़ा अच्छा लगे। तो इनको फटाफट से मैं कवर कर देता हूँ और फिर मिलता हूँ आपसे बाद में। सो गाइस इनको मैंने कवर कर दिया और आप देख सकते हो यहाँ पे बिल्कुल सिस्टम दिखाई नहीं दे रहा है, साइड में मैंने नहीं किया है, वो बाद में कर दूंगा मैं, ठीक है। तो आपको देख सकते हो यहाँ पे कितना शानदार से लग रहा है ये डोर। और यहाँ पे देखो क्रीपर का एकदम प्रॉपरली मुंह लग रहा है ना, आप देख सकते हो यहाँ पे माउथ, क्रीपर डोर, इसका नाम ही यही है, ठीक है। अब आप यहाँ से आप बाहर अंदर जाओगे तो आप जैसे ये प्रेशर प्लेट पे रखोगे तो अपना आप खुल जाएगा। और यहाँ पे थोड़ी सी गलती कर दी थी मैंने, इसलिए प्रॉपरली ये वर्क नहीं कर पा रहा था। यहाँ पे जहाँ पे मैंने ब्लॉक लगाए ना बाद में, ये जो भी तोड़ रहा हूँ मैं ब्लॉक, यहाँ पर मेरे को वाइट ब्लॉक नहीं लगा के यहाँ पे स्लैब लगानी थी, लेकिन यहाँ पे मैं ब्लॉक लगा देता हूँ जिससे कि ये क्रीपर का मुंह एकदम पूरा बिगड़ जाता है। और फिर मैं बाद में इसमें सुधार करता हूँ, यहाँ पे एक स्लैब लगा देता हूँ। इसलिए अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसको पीछे करके देख सकते हो, ठीक है। और ये प्रॉपरली फिर वर्क करने लगेगा। और यहाँ पे थोड़ा सा ग्लिच है, इसलिए थोड़ा सही से हो नहीं रहा है, पता नहीं यहाँ पे कुछ ग्लिच ऑन हो रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखो प्रॉपरली वर्क कर रहा है। सो गाइस अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी फटाफट से कर दो। मैं ऐसे ही नए नए वीडियो लेके आने वाला हूँ। ओके तो गाइस अब हमारा तीसरा है वो है सबमरीन, जो कि काफ़ी ज़्यादा, ये तो काफ़ी ज़्यादा ईजी है। इसके लिए आपको पानी के अंदर जाना पड़ेगा और यहाँ पे टेम्परेरी ब्लॉक लगाना पड़ेगा, वो आप कैसे भी लगा सकते हो। फिर उसके साइड में आपको लगाना पड़ेगा एक ऑब्जर्वर, और ऑब्जर्वर के आगे लगाना पड़ेगा एक पिस्टन, ठीक है। पिस्टन के आगे आप क्या लगा सकते हो, दो स्लाइम ब्लॉक लगा देने, और यही जो स्टेप है ये ऊपर की तरफ करना है, बस इसको उल्टा कर देना है। अब अब स्लाइम ब्लॉक के ऊपर आपको ऑब्जर्वर लगाना है, फिर पिस्टन लगाना है, फिर आपको पिस्टन के आगे दो स्लाइम ब्लॉक और लगा देनी है, ठीक है। बस इतना सा काम करना है। और आपको अब क्या करना है, जो स्लाइम ब्लॉक लगाई है उसके नीचे की तरफ एक स्लाइम ब्लॉक और लगा के आगे की तरफ एक स्लाइम ब्लॉक और लगा देंगे फिर, ठीक है। उसके बाद में आपको जो फ्रॉग लाइट आती है ना, फ्रॉग लाइट, उसको लगा देंगे। और फिर जो स्लाइम ब्लॉक है ना उसके कार्ट लगा देंगे उसके ऊपर, और मतलब रेल और कार्ट लगा देंगे और रेल को हम यहाँ से हटा देंगे, जैसे कि जो कार्ट है ना वो यहीं पे रह जाएगी, मतलब माइन कार्ट यहीं पे सेट हो जाएगी, ठीक है। बस इतना सा काम करना है। और अब आपको क्या करना है, जो ऑब्जर्वर लगाया उसको हटाना है और यहाँ पे लगाना है एक ग्लास ब्लॉक, ठीक है। टेम्परेरी ग्लास ब्लॉक है, इसके आगे एक और लगा के फिर बीच वाले को हटा देंगे और फिर वापस से यहाँ पे एक ऑब्जर्वर लगा देंगे। अगर पहले लगा देंगे तो ये प्रॉपरली पहले ही वर्क करने लग जाएगी, इसलिए हमको इसमें बाद में वापस से लगाना पड़ेगा। भाई इसका स्ट्रक्चर ये वाला है। अब आपको क्या करना है, जो पीछे वाला ऑब्जर्वर है यहाँ पे आप ग्लास ब्लॉक लगा सकते हो और फिर ये वर्क करने लग जाएगी प्रॉपरली, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पॉकेट एडिशन में यूज़ कर रहा हूँ तो ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर रही है, ये जावा एडिशन में प्रॉपरली वर्क करेगी। और यहाँ पे वर्क तो कर रही है लेकिन ये थोड़ा पता नहीं क्या हो रहा है, मेरे को कुछ समझ ही नहीं आ रहा, लेकिन ये वर्क पूरा कर रही है। तो बस वीडियो आज का कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ऐसा ही वीडियो लेके आता रहता हूँ मैं, और आप मेरे को कमेंट में बता सकते हो और किस टाइप का वीडियो बनाऊँ मैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।